Hello friends, competition community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश में ऊर्जा संसाधन के संबंध में। ऊर्जा की जब हम बात करते हैं, किसी भी कार्य को करने के लिए जो शक्ति लगती है उसे ही ऊर्जा कहा जाता है, अर्थात किसी भी कार्य को करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है। जब हम ऊर्जा की बात करते हैं तो किसी भी देश या फिर प्रदेश की उन्नति, आर्थिक व्यवस्था और जीवन स्तर के सुधार का आधार कहीं ना कहीं ऊर्जा और ऊर्जा संसाधन भी होते हैं। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश ऊर्जा संसाधन की दृष्टि से एक धनी राज्य है, परंतु ऊर्जा संसाधन के प्रयोग की दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ राज्य है। उसका सीधा मतलब ये है कि हमारे पास बहुत सारे प्रकार के ऊर्जा संसाधन तो हैं, परंतु हम उन सब का प्रयोग नहीं कर पाते हैं। बात करते हैं ऊर्जा की, तो ऊर्जा एक अदिश राशि है, इसका मात्रक जूल है। साथ ही साथ में ऊर्जा दो प्रकार की होती है। पहली जो होती है वो होती है परंपरागत ऊर्जा, दूसरी जो होती है वो होती है गैर परंपरागत ऊर्जा। मध्य प्रदेश में ऊर्जा संसाधन में देखें तो मध्य प्रदेश ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना वर्ष 1960 में की गई थी। वहीं मध्य प्रदेश में ऊर्जा विकास निगम की स्थापना 25 अगस्त 1982 को की गई थी और जिसका साफ और सीधा कारण था मध्य प्रदेश में ऊर्जा स्तर को बढ़ावा देना। बात करते हैं ऊर्जा संसाधनों के वर्गीकरण की, तो हमने बात की कि ऊर्जा संसाधन जो है इन्हें दो भागों में बांटा गया है। पहला होता है परंपरागत ऊर्जा संसाधन और दूसरे होते हैं अपरंपरागत ऊर्जा संसाधन या फिर ऊर्जा स्रोत। एक जो है जिन्हें परंपरागत कहा जाता है, ये परंपरागत ऊर्जा स्रोत जो है वो अनवीकरणीय कहलाते हैं। वहीं जो अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत है, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है, वो नवीकरणीय कहलाते हैं। इन दोनों में थोड़ा कंफ्यूजन आपको हो रहा होगा। इसका साफ और सीधा मतलब कैसा है देखिए। देखिए ये है ऊर्जा संसाधन और ऊर्जा संसाधनों को हमने दो भागों में बांटा। पहला भाग होता है जो कि परंपरागत है। परंपरागत का मतलब कि वैसे भाग, वैसी वस्तुएं जिनसे अभी तक ऊर्जा बनाई जा रही है, ऊर्जा का निर्माण किया जा रहा है। तो एक तरफ में होगा परंपरागत और दूसरे तरफ की वो चीजें जिनसे अभी ऊर्जा बनाने का प्रयास हो रहा है और जिसमें हम सफल हो गए हैं और अब इनसे ऊर्जा बनाई जाएंगी, तो ये होंगे गैर परंपरागत। देखिए परंपरागत और गैर परंपरागत। परंपरागत ऊर्जा स्रोत में आता है कोयला, पेट्रोलियम, आदि। पेट्रोलियम की जब हम बात करते हैं तो क्या ये पृथ्वी में हमेशा रहने वाला पदार्थ है? तो नहीं, ये पृथ्वी में एक स्थान पर, जैसे कि इस स्थान पे थोड़ा सा पेट्रोलियम मान लेते हैं हम है, एक एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए एक लीटर पेट्रोलियम है। अब आपने जब इस एक लीटर पेट्रोलियम को यहाँ से निकाल कर इसका प्रयोग कर लिया तो क्या यहाँ पे दोबारा पेट्रोलियम आने वाला है? तो ये स्थिति हो जाएगी करोड़ों लाखों वर्ष पहले की, उसके बाद ही यहाँ पर फिर से दोबारा पेट्रोलियम आ पाएगा। वहीं जब हम गैर परंपरागत स्रोतों की बात करते हैं तो इसमें होता है सौर ऊर्जा, बायोमास, बायोगैस। तो इसमें अगर हम बात करते हैं, समझते हैं, तो सौर ऊर्जा की बात करते हैं। तो आपने ये एक सोलर पैनल लगाया और इस सोलर पैनल में सूरज की किरणें पड़ रही हैं। अब सूरज की किरणें जब यहाँ पर पड़ती हैं तो मान लीजिए आज के दिन यहाँ से चार मेगावाट विद्युत का उत्पादन होता है, तो क्या कल यहाँ से चार मेगावाट विद्युत का उत्पादन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो इस कारण से ये जो है ये नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कहलाते हैं, मतलब इन्हें दोबारा से बनाया जा सकता है, निर्मित किया जा सकता है। जल विद्युत जो होती है वो गैर परंपरागत के अंतर्गत ही आती है। वहीं जो हमारी तापीय विद्युत होती है जिसका निर्माण कोयले से होता है वो हमारी परंपरागत के अंतर्गत आती है। और अगर ये दोबारा बनाए जा सकते हैं तो ये नवीकरणीय कहलाएंगे, बल्कि जो दोबारा नहीं बनाए जा सकते ये वाले, इन्हें अनवीकरणीय कहा जाता है। क्लियर हो गई यहाँ तक सारी चीजें? अब बात कर लेते हैं इनके उदाहरण कौन-कौन से हैं। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और तापीय ऊर्जा। वहीं गैर परंपरागत की बात करते हैं, बायोमास, सौर ऊर्जा, बायोगैस, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा और भूतापीय ऊर्जा। जब बात करते हैं हम कोयले की, तो कोयला हमें खदानों से प्राप्त होता है, पेट्रोलियम हमें खदानों से प्राप्त होता है, प्राकृतिक गैस अर्थात जो पेट्रोलियम के ऊपर गैस पाई जाती है, अर्थात आपको देखिए, आपको पता होगा कि मान लीजिए ये बहुत गहरा खड्डा है, तो इस गड्ढे में यहाँ पे नीचे तरल अवस्था में पेट्रोलियम रखा हुआ है और अगर यहाँ पे पेट्रोलियम भरा हुआ है तो ऊपर वाला जो ये हिस्सा होगा यहाँ पे गैस के बहुत सारे बबल्स होंगे और ये जो गैस है इसे ही प्राकृतिक गैस के रूप में भी जाना जाता है। तो ये हमें कैसे प्राप्त होती है? जैसे हमें पेट्रोलियम प्राप्त होता है बिल्कुल वैसे ही। इस कारण से हमने इसको परंपरागत ऊर्जा स्रोत में रखा हुआ है।
सौर ऊर्जा की बात करते हैं तो यह हमें सूरज से प्राप्त होती है। बायोमास की हम बात करते हैं तो बायोमास जो है वह मानव के उत्सर्जित पदार्थों के द्वारा, पशुओं के उत्सर्जित पदार्थों के द्वारा, इसके अलावा पेड़ पौधों की पत्तियों के द्वारा, मतलब विभिन्न प्रकार के जैविक खादों के द्वारा बनाया जाता है। पवन ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो पवन चक्कियों के द्वारा जो ऊर्जा संकलित की जाती है उसे पवन ऊर्जा के अंतर्गत रखा जाता है। बायोगैस भी हमें वैसे ही मिलने को मिलती है जैसे कि हमने बायोमास का निर्माण किया था। इस प्रकार से इन आधारों पर बांटा गया है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों को और परंपरागत ऊर्जा स्रोतों को। परंपरागत ऊर्जा स्रोत, मैंने अभी आपको जितने भी डिटेल दी, अब हम उस डिटेल को यहाँ पे ऐड करने वाले हैं। कौन से ऐसे पदार्थ, कौन से ऐसे स्रोत परंपरागत ऊर्जा स्रोत कहलाएंगे? पहली बात तो ये जो ऊर्जा स्रोत हैं ये परंपरागत हैं, अर्थात ये नवीकरणीय बिल्कुल नहीं है। तो आपको एक चीज याद रखनी है, अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है ये। इसके साथ में ये ऊर्जा स्रोत जो है वो अत्यधिक प्रदूषण फैलाते हैं, प्रदूषण फैलाते हैं। इन ऊर्जा स्रोतों के उपयोग के बाद इन्हें दोबारा से नहीं बनाया जा सकता। और ये बहुत ही जल्दी समाप्त होने वाले हैं, अर्थात जल्द ही ये अपनी समाप्ति की ओर बढ़ने वाले हैं। इन ऊर्जा स्रोतों को हम परंपरागत ऊर्जा स्रोतों के नाम से जानते हैं। तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत वो होते हैं, तो ये वो ऊर्जा स्रोत हैं जिन्हें किसी तकनीक के माध्यम से या फिर किसी विधि के माध्यम से ऊर्जा में बदला जा रहा है। ये ऊर्जा स्रोत गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कहलाते हैं, साथ ही साथ में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत भी कहलाते हैं, क्योंकि इन्हें दोबारा से बनाया जा सकता है। ये ऊर्जा स्रोत प्रदूषण रहित होते हैं और साथ ही साथ में इनसे निरंतर ऊर्जा उत्पादित की जा सकती है, निरंतर ऊर्जा बनाई जा सकती है। ये पर्यावरण के अनुकूल होते हैं। वहीं इस प्रकार के पदार्थों का दोहन करना पर्यावरण के अनुकूल बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये दोनों हमने गैर परंपरागत और परंपरागत की परिभाषा देख ली। विद्युत, विद्युत अर्थात बिजली। विद्युत की जब हम बात करते हैं तो बिना विद्युत के आज के समय की परिकल्पना करना भी संभव नहीं है। जब भी हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइट्स लगी हुई हैं, मेरे पास फ़ोन है, फ़ोन के चार्जर के लिए मुझे विद्युत की आवश्यकता है। विद्युत की बात करते हैं तो विद्युत जो है यह ऊर्जा का एक सस्ता और सरल उपाय है या सरल माध्यम है।
यह किस सूची का विषय है? तो यह समवर्ती सूची का विषय है। और समवर्ती सूची का अर्थ होता है कि विद्युत के उत्पादन की जिम्मेदार केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही होगी, अर्थात विद्युत जो है यह समवर्ती सूची का विषय हो जाएगा। इसके अलावा विद्युत में प्रदेश में विद्युत का निर्माण दो चीजों से होता है। पहला होता है कोयले से बनने वाली विद्युत और दूसरा होता है जल से बनने वाली विद्युत। दोनों का मतलब अच्छे से समझिए। कोयला परंपरागत ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आता है, वहीं जल गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आता है। कोयले की बात करते हैं, ये दोहन करता है, दूषित करता है, प्रदूषण करता है, लेकिन जल प्रदूषण नहीं करता है। इसके अलावा कोयले का जब दोहन होता है और जिस विद्युत का निर्माण होता है तो उसे कहा जाता है तापीय विद्युत। और तापीय विद्युत केंद्र जो है या तापीय ऊर्जा केंद्र जो है वह कोयले से निर्मित विद्युत के बारे में बात आते हैं हमें। इसके अलावा जब जल के निर्माण की बात करते हैं, जल से विद्युत के निर्माण की बात करते हैं, तो जल से जिस विद्युत का निर्माण होता है उसे जल विद्युत कहा जाता है। इसके साथ ही साथ में हम देखते हैं जल विद्युत ताप केंद्र जो है वो हमें दिखाई पड़ते हैं। इन दोनों की अगर हम बात कर दें अलग-अलग नामों की, तो एक को तापीय विद्युत केंद्र और एक को जल विद्युत केंद्र कहा जाता है। मध्य प्रदेश में सबसे पहले विद्युत का उत्पादन कहाँ हुआ था? तो मध्य प्रदेश में सबसे पहले विद्युत का उत्पादन ग्वालियर जिले के अंतर्गत हुआ था। देखिए, विद्युत उत्पादन केंद्रों को दो भागों में बांटा गया है। तापीय विद्युत केंद्र, तापीय विद्युत केंद्र वही विद्युत केंद्र है जिसमें कोयले से विद्युत का उत्पादन किया जाता है। वहीं जल विद्युत केंद्र, इससे जल से विद्युत का उत्पादन किया जाता है। कोयले को जलाकर किया जाता होगा और जल को, देखिए क्या होता है, जब कोई बड़ी सी नदी बह रही होती है और इस नदी के बीच में एक बांध बनाया जाता है, और अब जो ये बांध है ना, यह नदी के पानी को कंट्रोल करता है, और जब इस बांध से पानी गिराया जाता है तो एक टरबाइन के माध्यम से नीचे यहाँ पे टरबाइन लगी होती है, जैसे ही पानी गिरता है तो टरबाइन जो है ये गोल गोल घूमती है, और इसके गोल गोल घूमने की गति के कारण से जो विद्युत निर्मित होती है उसे जल विद्युत केंद्र के अंतर्गत रखा जाता है। अब प्रमुख तापीय विद्युत केंद्र की बात करेंगे, उसके बाद जल विद्युत केंद्र की बात करेंगे। तापीय विद्युत केंद्र कौन से होते हैं? वे केंद्र जिनसे कोयले के माध्यम से विद्युत का निर्माण किया जाता है तापीय विद्युत केंद्र कहलाते हैं। इन विद्युत केंद्रों में परंपरागत तरीके से विद्युत का उत्पादन किया जाता है। ये काफ़ी ज़्यादा प्रदूषण भी फैलाते हैं।
पहला आ गया अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र जो है वह मध्य प्रदेश में अनूपपुर जिले के अंतर्गत आता है। इस ताप विद्युत में अत्यधिक विद्युत का उत्पादन होता है। इसके साथ साथ में इसकी स्थापना वर्ष 1965 में की गई थी। इसे कोयले की पूर्ति सुहागपुर कोयला क्षेत्र से होती है और इसकी उत्पादन क्षमता 210 मेगावाट है। इसका सीधा मतलब यह है कि अनूपपुर जो है यहाँ पे कोयले की पूर्ति सुहागपुर कोयला क्षेत्र करता है। 1965 में इसकी स्थापना की गई। कहाँ पर? अनूपपुर जिले के अंतर्गत। कौन सा औद्योगिक, कौन सा ताप विद्युत केंद्र है? अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र। चांदनी ताप विद्युत केंद्र। चांदनी ताप विद्युत केंद्र जो है यह प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र है। पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है। कहाँ पर स्थित है? बुरहानपुर में स्थित है। इसके अलावा इसकी स्थापना 1953 में की गई थी। कोयले की आपूर्ति इसे पाथरखेड़ा कोयला क्षेत्र से होती है एवं नेशनल कोलफील्ड लिमिटेड नागपुर से होती है। देखिए इसका मतलब सीधा सीधा क्या है कि जो खान है, इन खानों के अंदर बहुत सारा कोयला भरा होगा और इन कोयले को किसी ना किसी ने निकाला होगा। तो ये जो क्षेत्र है, किस क्षेत्र के कोयले से यहाँ पर विद्युत का उत्पादन हो रहा है, ये लिखा हुआ है कि कोयले की आपूर्ति। जल की आपूर्ति क्यों? क्योंकि जल भी आवश्यक होता है। तो जल की आपूर्ति यहाँ पर सुक्ता नदी के द्वारा की जाती है। सत्रह मेगावाट का जो उत्पादन है वो पहले किया गया था और अभी जो उत्पादन क्षमता है वो 117 मेगावाट है। मतलब यहाँ पर चांदनी ताप विद्युत केंद्र में जो उत्पादन क्षमता है वो बढ़ी है। जबलपुर ताप विद्युत केंद्र नाम से स्पष्ट है, जबलपुर जिले में होगा। वर्ष 1960 में इसकी स्थापना की गई थी। कोयले की आपूर्ति इसे जबलपुर कोयला क्षेत्र से होती है। इसमें जल आपूर्ति नर्मदा नदी कराती है। देखिए बहुत सिंपल है, जबलपुर में स्थित है, जबलपुर में नर्मदा नदी बहती है, इस कारण से जल आपूर्ति नर्मदा नदी कराती है। उत्पादन 15 मेगावाट इसका उत्पादन है। यह मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का एकमात्र उपक्रम है। पेंच ताप विद्युत केंद्र। पेंच ताप विद्युत केंद्र की स्थापना वर्ष 2012 में छिंदवाड़ा जिले के अंतर्गत की गई थी। देखिए पेंच राष्ट्रीय उद्यान छिंदवाड़ा में, तो पेंच ताप विद्युत केंद्र भी छिंदवाड़ा के अंतर्गत ही आएगा। कोयले की आपूर्ति इसे पेंच घाटी कोयला क्षेत्र से होती है। जल की आपूर्ति की बात करते हैं तो पेंच नदी से होती है। उत्पादन क्षमता की बात करें तो 1320 मेगावाट के साथ वर्तमान में 420 मेगावाट इसकी उत्पादन क्षमता है। अर्थात सीधा सीधा मतलब ये हुआ, जो हमारा पेंच ताप विद्युत केंद्र है इसकी उत्पादन क्षमता तो बहुत ज़्यादा है, 1320 मेगावाट है, परंतु वर्तमान में अभी यहाँ पर केवल 420 मेगावाट विद्युत का उत्पादन ही हो रहा है।
ये देखिए, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र। यह ताप विद्युत केंद्र बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। इसके साथ ही साथ में विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र ये भी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। सतपुड़ा की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1967 में बैतूल शारणी में की गई थी। शारणी एक जगह है जो कि बैतूल के अंतर्गत आती है और यहाँ पर ही इसकी स्थापना की गई थी। परियोजना की बात करेंगे, सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। इसकी उत्पादन क्षमता 312 मेगावाट थी प्रारंभिक और वर्तमान में 1330 मेगावाट इसका उत्पादन हो रहा है। कोयले की आपूर्ति पाथरखेड़ा कोयला क्षेत्र से और नेशनल कोल फील्ड लिमिटेड से। देखिए, ये हमने ना थोड़ी देर पहले अभी और देखा था कि इसी क्षेत्र से एक और जगह का विद्युत उत्पादन हो रहा था। इसका आंसर आप मुझे कमेंट में बताइएगा। जल की आपूर्ति की बात करते हैं तो तवा नदी से यहाँ पर जल की आपूर्ति होती है। तवा किसकी सहायक नदी है? तवा है नर्मदा नदी की सहायक नदी। संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र। संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र की जब हम बात करते हैं तो इस केंद्र की स्थापना उमरिया जिला के वीरसिंहपुर के पाली नामक क्षेत्र में की गई है। इसकी स्थापना 1993 में की गई थी। यह केंद्र को कोयले की आपूर्ति जोहिला कोयला क्षेत्र से होती है। और जोहिला क्या है? एक नदी भी है। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक से निकलती है। और कौन सी नदियां निकलती हैं? नर्मदा और सोन। जोहिला कहाँ जाकर मिलती है? तो सोन नदी में जाकर मिल जाती है। जल की आपूर्ति कहाँ से होती है? जोहिला नदी से होती है। उत्पादन क्षमता की जब हम बात करते हैं तो 400 में 420 मेगावाट इसकी प्रारंभिक उत्पादन क्षमता थी और 1340 वाट जो है इसकी अभी की उत्पादन क्षमता है। विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि यही वह ताप विद्युत केंद्र है जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा ताप विद्युत केंद्र भी है। इसकी स्थापना 1987 में सिंगरौली जिले के बेढ़न में हुई थी और इसकी उपलब्धता के कारण, इसके होने के कारण ही सिंगरौली को ऊर्जा राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। सिंगरौली को ही मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी भी कहा जाता है। इसकी स्थापना 1987 में सिंगरौली के बैढ़न में की गई थी। संचालन राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी के द्वारा इसका संचालन होता है और एनटीपीसी के द्वारा संचालित होने वाला सबसे बड़ा जो ताप विद्युत केंद्र है वो ही है विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र। कोयले की आपूर्ति की बात करें, सिंगरौली कोयला क्षेत्र से इसको कोयले की आपूर्ति होती है। वहीं निगाही खदानों के अंतर्गत भी इसे कोयले की आपूर्ति होती है। जल की आपूर्ति इसे रिहंद नदी से होती है और रिहंद किसकी सहायक नदी है? तो रिहंद जो है वो सोन नदी की सहायक नदी है और सोन का उद्गम भी अनूपपुर अमरकंटक से ही होता है।
विद्युत उत्पादन की बात करें 4760 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है और वर्तमान में 3260 मेगावाट इसका उत्पादन अभी हो रहा है। 4760 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है जो कि नॉर्मल है, पर अभी वर्तमान में बत्तीस साठ, तीन हजार दो सौ साठ मेगावाट ही उत्पादन इसमें से हो रहा है। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है बांधव ताप विद्युत केंद्र। इस केंद्र की स्थापना मध्य प्रदेश व गुजरात राज्य की परियोजना के तौर पे की गई थी। इससे कोयले की आपूर्ति सिंगरौली क्षेत्र से होती है, वहीं पानी की आपूर्ति रिहंद जलाशय के क्षेत्र से होती है। इसका निर्माण मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों राज्यों को लाभ पहुंचाने के लिए किया गया था। सॉरी, इसका निर्माण मध्य प्रदेश और गुजरात दोनों ही राज्यों को लाभ पहुंचाने के लिए किया गया था। श्री सिंगाजी ताप विद्युत केंद्र, ये भी काफी ज्यादा फेमस है। यह खंडवा जिले के अंतर्गत है। खंडवा जिले के डोंगलिया नामक स्थान पे इसकी स्थापना वर्ष 2014 में की गई थी। यह जो केंद्र है इसे कोयले की आपूर्ति सतपुड़ा कोयला क्षेत्र से और जल की आपूर्ति नर्मदा नदी व सुक्ता नदी से होती है। इसकी वर्तमान की उत्पादन क्षमता 1200 मेगावाट के आसपास है, 1200 मेगावाट। जल विद्युत केंद्र और नवीकरणीय स्रोत। जल विद्युत केंद्र वे क्षेत्र जहां पर जल के माध्यम से विद्युत का निर्माण होता हो, ऊर्जा का निर्माण होता हो, जल विद्युत केंद्र कहलाते हैं। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि यह जो जल है ये नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत ही आता है। ये है जल विद्युत केंद्र, इनकी स्थिति, उत्पादन क्षमता और अन्य, मतलब इनकी स्थापना कब की गई थी हमने अन्य में वो लिखा है। यहाँ पे आपको क्लियर होना चाहिए कि यहाँ पे स्थापना की बात चल रही है। पहला है गांधी सागर बांध, जिला मंदसौर में स्थित है। 115 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है और 1960 में इसकी स्थापना की गई थी। दूसरा है जवाहर सागर, कोटा राजस्थान में स्थित है। निन्यानवे मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है और उन्नीस सौ इकहत्तर में बनाया गया था। देखिए ये चंबल नदी पे स्थित है ना, गांधी सागर और जवाहर सागर दोनों जो है ये दोनों ही चंबल नदी पर स्थित है। फिर बात करते हैं पेंच जल विद्युत परियोजना की, महाराष्ट्र में स्थित है। 160 मेगावाट इसका उत्पादन है और 1986-87 में बनाई गई थी और पेंच ताप विद्युत केंद्र जो है वह छिंदवाड़ा जिले में स्थित है। इसका कुछ हिस्सा मध्य प्रदेश के अंतर्गत भी आता है। नेक्स्ट है बरगी परियोजना, यह जबलपुर जिले में स्थित है, बरगी और नर्मदा नदी पर स्थित है।
90 मेगावाट या फिर 105 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है, दोनों माना जाता है आंसर में। 1974 में इसका निर्माण कराया गया था। बाण सागर परियोजना सोन नदी पर स्थित है। 435 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है। 1978 में ये बना हुआ था। महेश्वर परियोजना खरगोन जिले में स्थित है। 400 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है। उन्नीस सौ चौरानवे में ये बना हुआ था। ओमकारेश्वर जल विद्युत केंद्र खंडवा जिले में स्थित है। खंडवा को ही मंधाता कहा जाता है और यहीं पर ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग भी स्थित है। इसकी स्थापना के समय में विद्युत उत्पादन 520 मेगावाट था और वर्ष 2007 में इसकी स्थापना हुई है। इंदिरा सागर विद्युत केंद्र की बात करते हैं तो इसकी स्थापना खंडवा जिले में की गई थी। 1000 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है और उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। महीखेड़ा जल विद्युत केंद्र शिवपुरी में स्थित है। 60 मेगावाट इसका विद्युत उत्पादन है और निर्माणाधीन है, अभी निर्मित हो ही रहा है। आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक, अब आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम इसके आगे चलते हैं। अब हमने पहले देख लिया था कि परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन-कौन से होते हैं और इनमें जैसे विद्युत का निर्माण जो किया जाता है परंपरागत के अंतर्गत वो कौन-कौन से, किस प्रकार से होता है, कौन-कौन से ताप विद्युत केंद्र इसके अंतर्गत आते हैं। जल विद्युत केंद्र जो है ये गैर परंपरागत के अंतर्गत आते हैं। आपको अच्छे से याद रखना है, आपकी लिंक ना टूट जाए इसलिए मैंने इसको पहले कवर कराया। अब हम चल रहे हैं गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों की तरफ। यह है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत। जब हम गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों की बात करते हैं तो ये ऊर्जा स्रोत निरंतर ऊर्जा स्रोत है, अर्थात इसमें निरंतर शक्ति बनी होती है, निरंतर ऊर्जा बनी होती है, अर्थात इनकी ऊर्जा कभी समाप्त नहीं होती। समाप्त होती है तो कुछ समय बाद पुनः ऊर्जा इसमें इकट्ठी हो जाती है। मध्य प्रदेश गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत की दृष्टि से अग्रणी राज्य है। कौन-कौन से होते हैं गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, महासागरीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, बायोमास और जैव ईंधन, ऐसे विभिन्न प्रकार के स्रोत हमें देखने के लिए मिलते हैं। सौर ऊर्जा परियोजना, सौर ऊर्जा जो परियोजना है, इस परियोजनाओं में सौर ऊर्जा की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश देश में चौथा स्थान रखता है सौर ऊर्जा के निर्माण में। वहीं देश में प्रथम सौर ऊर्जा संयंत्र इंदौर के कस्तूरबा ग्राम में लगाया गया था। भारत का प्रथम सौर ऊर्जा पार्क कहाँ स्थित है? राजगढ़ में स्थित है। Ultra mega solar power plant की स्थापना रीवा की गुढ़ तहसील के अंतर्गत ही हुई थी। यह प्रदेश की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना है। कौन सी सौर ऊर्जा परियोजना? और भारत में सौर ऊर्जा से पानी गर्म करने का सबसे बड़ा संयंत्र सांची दुग्ध डेयरी में स्थित है, जो कि भोपाल जिले के अंतर्गत आता है।
मध्य प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा से संचालित हवाई अड्डा इंदौर हवाई अड्डा है। इंदौर का कौन सा हवाई अड्डा? तो देवी अहिल्या बाई होलकर। देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा जो है, यही वह हवाई अड्डा है जो कि सौर ऊर्जा से संचालित पहला हवाई अड्डा है मध्य प्रदेश का। वहीं प्रदेश का पहला अभ्रक आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र होशंगाबाद जिले के इटारसी में स्थित है। प्रदेश का पहला अभ्रक आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के इटारसी के अंतर्गत आता है। प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश के मंदसौर में स्थित है। प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित है। सोलर फोटोवोल्टिक संयंत्र, देखिए सोलर फोटोवोल्टिक संयंत्र जो है इसके बारे में आपको थोड़ी सी चीजें बस याद रखनी है, जैसे कि यह जो संयंत्र है ये एक प्रकार का सेल होता है, ये एक प्रकार का सेल होता है और ये जो सेल है यह सूरज की ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है और ये रात के समय टॉर्च के रूप में उपयोग किया जाता है। तो यह क्या होता है, इसका उपयोग क्या है? तो प्रकाश की व्यवस्था करने में इसका उपयोग किया जाता है। किस समय? रात्रि के समय में, और ये सूर्य सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। सोलर डिजिटल वाटर प्लांट, जब हम डिजिटल वाटर प्लांट की बात करते हैं तो इसका प्रयोग शैक्षणिक संस्थानों में किया जाता है। सोलर कुकर, इसका प्रयोग जो है वह खाना बनाने के लिए किया जाता है और ये भी सो जो सूर्य है, सूर्य की ऊर्जा से इसमें खाना पकाया जाता है और ईंधन की बचत की जाती है। सौर ऊर्जा गर्म पानी संयंत्र, देखिए सौर ऊर्जा का जो गर्म पानी संयंत्र है ना वो बहुत सारी जगहों पे लगा है, जैसे कि इसका प्रयोग डेयरी में, उद्योगों में, चीनी मिलों में, होटलों में और कपड़े बनाने वाली जो जगह होती है वहाँ पर पानी को गर्म करने के लिए किया जाता है, कपड़े निर्माण वाली बड़ी-बड़ी मिलों में भी। पवन ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो पवन ऊर्जा एक गैर परंपरागत ऊर्जा है। यह सस्ती ऊर्जा है, प्रदूषण मुक्त ऊर्जा है और पर्यावरण के अनुकूल ऊर्जा है। सबसे ज़्यादा पवन चक्कियाँ कहाँ पर लगी गई हैं? तो देवास और इंदौर जिलों में सबसे ज़्यादा पवन चक्कियाँ लगाई गई हैं। इनका सीधा मतलब ये है, ये पवन चक्कियाँ हैं, यहाँ पे तीन पंखे लगे होंगे आपको दिख रहे हैं। जैसे ही हवा आती है तो पंखे बहुत तेज़ी से घूमते हैं और जितनी तेज़ी से ये पंखे घूमते हैं उतनी ही ऊर्जा का उत्पादन होता है, उतनी ही ऊर्जा निर्मित होती है। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पवन चक्कियाँ इंदौर, देवास, मंदसौर और राजगढ़ जिले में स्थित है। प्रदेश की सबसे पहली पवन चक्की 1995 में देवास जिले में लगी थी। इसके अलावा मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र मामट खेटा रतलाम में स्थित है।
सर्वाधिक संयंत्र कहाँ पर है? रतलाम जिले में है। और मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा पवन चक्की संयंत्र जो है वह बेरछा ग्राम रतलाम में स्थित है। कैसे याद रखना है? मध्य प्रदेश में पवन ऊर्जा जो है वह बहुत ज़्यादा है, मतलब मध्य प्रदेश पवन ऊर्जा के संबंध में एक अग्रणी राज्य है। यह गैर परंपरागत ऊर्जा है, प्रदूषण मुक्त ऊर्जा है, पर्यावरण के अनुकूल ऊर्जा है। यह मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो पवन चक्कियाँ हैं वह देवास और इंदौर जिले में लगाई गई हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश की पहली, सबसे पहली जो पवन चक्की लगाई गई थी वो 1995 में देवास जिले में लगाई गई थी। इसके अलावा मध्य प्रदेश के ही क्षेत्र में सबसे ज़्यादा जो पवन चक्की है वो रतलाम जिले के अंतर्गत पाई जाती है। बायोमास, पौधे एवं जैविक कचरे से इसमें ऊर्जा को निर्मित किया जाता है, ये है बायोमास संयंत्र। इसके अलावा प्रदेश में प्रथम बायोमास संयंत्र सारणी बैतूल में, देखिए सारणी की बहुत बार बात हो गई, सारणी में बहुत सारी औद्योगिक चीज़ें हमें स्थित दिखाई देती हैं। तो सारणी बैतूल में प्रदेश का प्रथम बायोमास संयंत्र खोला गया है। द्वितीय बायोमास संयंत्र विदिशा जिले के अंतर्गत खोला गया है और तृतीय बायोमास संयंत्र कटनी के मुंडवारा में खोला गया है। पहला बैतूल के सारणी में, दूसरा विदिशा में, तीसरा कटनी के मुंडवारा में। बैतूल के सारणी में, दूसरा जो है विदिशा में, तीसरा कटनी के मुंडवारा में। देखो कटनी का जो ये मुंडवारा है ना, ये बहुत ज़्यादा फेमस है। मुंडवारा जो है ये कटनी का प्राचीन नाम भी है। एक थोड़ी सी स्टोरी याद आ गई है कि कटनी को मुंडवारा कहा जाता था। मुंड मतलब होता है सर, मुंड मतलब होता है सर, और सर को वारना मतलब सर को काटना, अर्थात अपने सर वार देना। तो यहाँ पर बहुत सारे क्रांतिकारियों का जन्म हुआ और इन सारे क्रांतिकारियों ने अपना सर वार दिया किसके ऊपर? धरती माता के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर, हमारे भारत देश के ऊपर। तो इस कारण से इस पूरे क्षेत्र को मुंडवारा कहा जाता था। बहुत ज़्यादा क्रांतिकारियों की हत्या यहाँ पर हुई थी और इसी कारण से इसका पुराना नाम मुंडवारा भी था और ये इस मुंडवारा नाम से बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध भी हुआ था कटनी। जैविक कचरे से विद्युत का उत्पादन बैतूल में होता है। धान की भूसी व चारे से विद्युत का उत्पादन धार में होता है। गन्ने की खोई से विद्युत का उत्पादन ग्वालियर में होता है। देखिए, ग से गन्ना, गा से ग्वालियर, धा से धान, धा से धार। जैविक कचरे की बात करते हैं, कचरे से बैतूल। कैसे याद रखना है? देखो, ग से गन्ना, गा से ग्वालियर याद हो गया, धा से धान, धा से धार भी याद हो गया। बैतूल, बैतूल, तूल से में आ रहा है तौलना, तौलना। कचरे को क्या किया जाता है? तौला जाता है। कचरे से विद्युत का उत्पादन जो है वो बैतूल से होता है। एकदम नॉर्मल सी ट्रिक है, आपको थोड़ा सा दिमाग में याद रखेंगे हो जाएगा। फिर बात करते हैं बायोगैस की। बायोगैस क्या है? एक सुलभ योजना। कितने मिनट हो गए?
बायोगैस क्या है? यह एक सुलभ ऊर्जा है। इसके अलावा यह जीवों के उत्सर्जित पदार्थों द्वारा, पौधे एवं पशु पक्षियों के उपयोग की हुई वस्तुओं के द्वारा, पौधे की पत्तियों के द्वारा, उद्योगों के अपशिष्टों से एक प्रकार की ऊर्जा का निर्माण किया जाता है, जिसे ही बायोगैस कहा जाता है। और बायोगैस प्लांट की स्थापना 1984 में भोपाल के भदभदा में की गई थी। और भोपाल के भदभदा में जो बायोगैस संयंत्र की स्थापना की गई थी, वो बायोगैस संयंत्र जो है वो पचासी घन मीटर क्षमता वाला बायोगैस प्लांट था, जो कि पशुपालन विभाग भोपाल में लगाया गया था। फिर बात करते हैं बायोडीजल की। बायोडीजल, देखिए आपको पता है पेट्रोल बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है, तो बायोडीजल का निर्माण करने के लिए अर्थात अब हमें परंपरागत स्रोतों की तरफ ना जाना है, बल्कि गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों की तरफ जाना है। तो इस वजह से पेट्रोलियम का उपयोग ना करके उसका विकल्प ढूंढा जा रहा था, जिसका एक विकल्प हमें मिला है जो है जेट्रोफा या फिर रतनजोध। तो जेट्रोफा रोपित किया गया है चालीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र पे और इससे ही किसी विधि या तकनीक के द्वारा बायोडीजल का निर्माण किया जाएगा, बायोडीजल प्राप्त किया जाएगा इससे। इसे रतनजोत के नाम से भी जाना जाता है। इसके तेल के माध्यम से ऊर्जा प्राप्त करने के लिए बायोडीजल ऊर्जा संयंत्र की स्थापना मंडला जिले में की गई है। मंडला जिले के मनेरी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। मंडला जिला का मनेरी इसका औद्योगिक केंद्र भी है। ये आपको रतनजोत दिखाई दे रहा होगा। ये पेड़ आपको हर एक छोटी जगह पे दिखाई दे देता है, गांव वगैरह में देखने को मिलता है, नदियों के किनारे दिखा देखने को मिलता है। हाइड्रेन वाटर पंप, देखिए हाइड्रेन वाटर पंप जो है वो छोटी नदियों और नालों के किनारे में बिना ऊर्जा लगाए नदी का पानी कैसे खेत तक पहुंचाया जाए और खेत को सिंचित किया जाए उस चीज़ में आधारित होता है। इसके अलावा खेतों में बिजली अथवा बगैर ईंधन के सिंचाई उपलब्ध कराना इसका प्रमुख उद्देश्य है। ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये बहुत बड़े-बड़े ये हाइड्रेन वाटर पंप हैं। इस तरह हमारा मध्य प्रदेश में ऊर्जा संसाधन का टॉपिक समाप्त होता है। आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी, आपको सारी चीज़ें समझ में आई नहीं आई, क्या क्वेश्चन आपके दिमाग में अभी भी है, आप बिल्कुल कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।